हाय there everyone, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल thedrxfamily पे। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं phase contrast microscopy या माइक्रोस्कोप। ठीक है, इससे पहले मैंने आपको study of different type of microscope के बारे में बताया है। अगर आपने उसको नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप या dark field microscopy के बारे में जानने के लिए भी आप डिस्क्रिप्शन को चेक कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से वीडियो को ख़त्म करते हैं। मेरी बात मानो तो एग्जाम में अगर आपको अच्छा नंबर उठाना है तो आप अपना पॉइंट यहाँ से उठाना स्टार्ट करना कि लाइट माइक्रोस्कोप जो होता है ये एक ऐसा माइक्रोस्कोप है जिसमें नेचुरल और आर्टिफिशियल लाइट का इस्तेमाल किया जाता है किसी एक ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्व करने के लिए। यहाँ पे वही लिखा है, इन लाइट माइक्रोस्कोप नेचुरल और artificial light is used in this microscope so as to observe any object, ताकि किसी एक ऑब्जेक्ट को देखा जा सके। और लाइट माइक्रोस्कोप पांच तरह के होते हैं जिनमें से एक आ रहा है phase contrast microscope. उसके बाद आप हेडिंग डालिएगा phase contrast microscope और फिर लिखना स्टार्ट कीजिएगा ये पॉइंट। समझिएगा पहला पॉइंट क्या कह रहा है। In 1934 it was introduced by Dutch physicist Frits Zernike. मतलब 1934 में एक फ्रिट्ज जर्निक नाम के फिजिक्स के बहुत बड़े ज्ञाता थे जिन्होंने phase contrast microscope को दुनिया से अवगत कराया। ठीक है, पहला पॉइंट। दूसरा, the phase contrast microscopy is a special adaptation of the light microscopy. मतलब ये जो लाइट माइक्रोस्कोपी है उसी में हमने कुछ और बदलाव को जोड़ा जिसके बाद हमें मिला phase contrast microscopy and helps to obtain a clear picture of living और अनस्टेन्ड सेल्स। मतलब ये जो phase contrast microscopy है ये आपको जिंदा माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हैं उनको देखने में मदद करेगा या अनस्टेन्ड सेल्स को देखने में मदद करेगा। होता क्या था कि लाइट माइक्रोस्कोपी में जब आप ट्रांसपेरेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म को देखने की कोशिश करते थे तो आप नहीं देख पाते थे। आप नीचे के फिगर में देख सकते हैं कि ब्राइट फील्ड में कैसा दिख रहा है, डार्क फील्ड में वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म कैसा दिख रहा है और phase contrast में वो कैसा दिख रहा है। Phase contrast में आपको देखने को मिल रहा होगा कि हर एक चीज़ अच्छे से आपको देखने को मिल सकती है, जबकि ब्राइट फील्ड और डार्क फील्ड में आपको वो दोनों चीज़ें नहीं देखने को मिल रही थी, उतना क्लियर पिक्चर नहीं बन रहा था। ठीक है, यहाँ अनस्टेन्ड सेल्स को भी आप देख सकते हैं। ध्यान से समझिएगा बातों को। कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं या कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो ट्रांसपेरेंट होते हैं, पूरी तरह से पारदर्शी होते हैं, तब हम उनके ऊपर स्टेन डालते हैं ताकि उनके अंदर कुछ कलर आए और हम आसानी से उनको देख सकें। मगर जैसे ही कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो ट्रांसपेरेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म थे उनके ऊपर स्टेन डाला जाता था तो वो एक तरह का केमिकल होता है स्टेन, जो कि उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को मार डालता था, जिसकी वजह से हम उनको देख नहीं पाते थे। तो अब होता क्या है कि अगर आप phase contrast microscope का इस्तेमाल करते हैं तो अनस्टेन्ड सेल्स को भी देख सकते हैं और सेल जिंदा भी रहेगा, वो मरेगा नहीं, आप आसानी से उसको देख पाएंगे। ठीक है, तीसरा पॉइंट क्या कह रहा है, Phase contrast microscope generally uses, ये जो phase contrast microscope है इसमें दो चीज़ों का इस्तेमाल किया जा रहा है आमतौर पर। पहला phase contrast ऑब्जेक्टिव लेंस, दूसरा phase contrast कंडेंसर लेंस, ठीक है। मतलब यहाँ दो तरह के लेंस का इस्तेमाल किया जा रहा है phase contrast microscopy में, एक है phase contrast ऑब्जेक्टिव लेंस, दूसरा है phase contrast condenser lens. The use of this optical system, जो मैंने अभी दोनों लेंस का नाम लिया, इनको हम रख रहे हैं एक ऑप्टिकल सिस्टम के अंतर्गत, ठीक है। The use of this optical system result in increased contrast, इसके वजह से क्या होता है, इन दोनों सिस्टम, इन दोनों लेंसेज के वजह से कॉन्ट्रास्ट बढ़ जाता है, ठीक है। कॉन्ट्रास्ट क्या है आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं definition, between the background and the sample, मतलब सैंपल के बीच में और जो बैकग्राउंड है उसके बीच में कॉन्ट्रास्ट बढ़ जाता है, और जब डार्कनेस बढ़ जाता है तो इसकी वजह से आप आसानी से अपने सैंपल को देख सकते हैं। And hence the unstained और transparent cells are clearly visible, वही बात, और अतः आप अनस्टेन्ड और ट्रांसपेरेंट सेल को आसानी से देख सकते हैं। यहाँ पे आप दूसरा फिगर भी देख सकते हैं, एक तरफ 50 माइक्रोमीटर का एक बैक्टीरिया है जिसको आप क्लियरली नहीं देख पा रहे हैं, मगर जब, जब आप उसको phase contrast microscope में रख रहे हैं तो आप आसानी से उसके हर एक चीज़ को क्लियरली देख पा रहे हैं, क्योंकि सैंपल के बीच में और बैकग्राउंड के बीच में एक कॉन्ट्रास्ट डेवलप हुआ है, जिसके वजह से आप छोटी से छोटी चीज़ों को अच्छे से देख पा रहे हैं और समझ पा रहे हैं। बस यही इतना आपको एग्जाम में लिखना है phase contrast microscope में, और उसके बाद आपको बनाना है ये पहला पॉइंट जो देखिए यहाँ पे लिखा है heading, working principle and instrumentation of phase contrast microscope. अगर आप इंटरनेट छानेंगे तो आप कंफ्यूज होते चले जाएंगे। बस सिंपल क्या करना है, ये ब्लॉक डायग्राम बना देना एग्जाम में और आपको नंबर पूरा मिल जाएगा। यहाँ क्या बता रहा है, लाइट सोर्स से एक लाइट निकलता है जो पहुंचता है एनुलर रिंग पे, ठीक है। एनुलर रिंग का एक काम होता है, ये एनुलर रिंग क्या है अभी मैं थोड़ी देर में आपको समझा दूंगा। Annular ring is used in order to separate the direct light from the diffracted light, ठीक है। अभी आप फिजिक्स अगर अच्छे से नहीं पढ़े हैं तो आपको ये समझ में नहीं आएगा, तो आप इस चीज़ समझ लेना, बस ऐसा रट्टा मार लो इस चीज़ का कि जो डायरेक्ट लाइट है और डिफ्रैक्टेड लाइट है, ठीक है, इन दोनों को सेपरेट करने का काम कर रहा है हमारा एनुलर रिंग, ठीक है। अब आपसे कोई एग्जाम में पूछ लेता है या आपके प्रैक्टिकल टाइम में कि एनुलर रिंग को हम phase contrast microscope में क्यों इस्तेमाल करते हैं, तो कह देना कि एनुलर रिंग जो है ये डायरेक्ट लाइट को और डिफ्रैक्टेड लाइट को दोनों को एक दूसरे से अलग करता है, ठीक है। और उसके बाद में वो लाइट पहुंचता है कंडेंसर पे, ठीक है। कंडेंसर से वो लाइट पहुंचेगा स्टेज या स्पेसिमेन पे, जहां पे आपने अपने माइक्रो ऑर्गेनिज्म को रखा है देखने के लिए। फिर वो लाइट वहां से ऑब्जेक्टिव लेंस तक पहुंचेगा, ठीक है।
वो लाइट्स जो हैं वो ऑब्जेक्टिव लेंस तक पहुंचेंगे और वहाँ से आप देख सकते हैं कि दो तरह के लाइट आपको देखने को मिल रहे हैं। जो ऑरेंज एरो है वो आपको डिफ्रैक्टेड वेव्स के बारे में बता रहा है और जो रेड एरो है वो आपको सराउंडिंग वेव्स के बारे में बता रहा है। ठीक है, अब ध्यान से समझना कि ये दोनों रेज जाके phase plate से लड़ते हैं। अब ये phase plate क्या है सर? phase plate मतलब देख लो एक गोलाकार सा चीज़ है, सर्कुलर चीज़ है, जिसमें क्या है, portion coated with light retarding material, मतलब एक पोर्शन ऐसे रंग दिया गया है जो कि लाइट को एब्जॉर्ब कर दे रहा है या रोक रहा है, ठीक है। और एक पोर्शन जो सर्कुलर में बना हुआ है, portion devoid of light retarding material, मतलब एक ऐसा पोर्शन जहां पे ऐसे मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है जो लाइट को अपने से होते हुए बाहर जाने दें, ठीक है। तो ये है phase plate. अब phase plate के जो डिवॉइडेड, डिवॉइडेड एरिया है, मतलब जहां से लाइट पास कर जा रहा है, वहां से क्या होता है, सराउंडिंग वेव्स तुरंत ऑक्यूलर लेंस पे पहुंचते हैं, और जबकि जो हमारे डिफ्रैक्टेड वेव्स हैं वो थोड़ा देरी में पहुंचते हैं, और इसी के वजह से सैंपल के बीच में और बैकग्राउंड के बीच में हमारे कॉन्ट्रास्ट डेवलप होता है और आंखों पे हमको क्या देखने को मिलता है ये आप यहाँ पे फिगर में देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यही सिंपल है, वर्किंग और इंस्ट्रूमेंटेशन दोनों मैंने आपको phase contrast microscope का बता दिया। एज it is screen पे जितना कुछ दिख रहा है उतना आपको एग्जाम कॉपी पे बना देना है। यहाँ पे देखिएगा लिखा है note diffracted waves move slowly. अभी को मैंने आपको जो बताया कि ये जो डिफ्रैक्टेड वेव हैं ये धीरे धीरे मूव करते हैं through phase plate, phase plate से होके, but while surrounding waves move fast, जबकि ये जो सराउंडिंग वेव हैं ये बहुत तेज मूव करते हैं through the portion free from coated material, उस पोर्शन से जहां पे कोटेड मटेरियल नहीं है। And hence this is why the surrounding of sample is light in colour while the centre is dark, और इसी वजह से जो सराउंडिंग है हमारे सैंपल का वो लाइट कलर का हो जाता है और जो हमारा सैंपल का सेंटर है वो डार्क कलर का हो जाता है। Showing a clear contrasted view, मतलब जो हमारा सैंपल है उसका कॉन्ट्रास्ट बढ़ जाता है, जिसके वजह से अनस्टेन्ड होने के बावजूद और लिविंग होने के बावजूद हम उसको आसानी से क्लियरली देख पाते हैं। अब एक बार अपने एग्जाम में जब आप इस पॉइंट को लिख देते हैं स्लाइड को, उसके बाद में ये पोर्शन लिख देते हैं, फिर वर्किंग प्रिंसिपल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन लिख देते हैं phase contrast microscope का। लास्टली आपको लिखना होगा advantage of phase contrast microscope, कि मतलब phase contrast microscope का क्या एडवांटेज है। सबसे पहला point, it allow us to observe unstained specimen such as living cell, मतलब ये हमें मदद करता है उन सेल्स को देखने के लिए जो जीवित हों और जिनके ऊपर कोई कलर ना चढ़ाया गया हो, ठीक है, पहली बात। दूसरा, phase contrast microscope makes highly transparent object more visible. जितना ज़्यादा कोई भी चीज़ पारदर्शी होगा उतना ही ज़्यादा अच्छे से phase contrast microscope में हम उसको देख पाएंगे।
Phase contrast microscope allow to observe cell division, और यहाँ पे हम कोशिका का विभाजन मतलब सेल डिवीजन भी देख सकते हैं phase contrast microscope के नीचे, क्योंकि यहाँ पे सेल्स जिंदा होते हैं, मुर्दा नहीं होते हैं। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। अगर आप dark field microscopy के बारे में जानना चाहते हैं या dark field microscope के बारे में जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक आपको दे के रखा है, आप वहां से उसको चेक कर सकते हैं। लास्टली मैं कहना चाहूँगा, अगर आप एक डॉक्टर हैं, नर्स हैं, फार्मासिस्ट हैं या हमारे इंडिया की जागरूक जनता हैं जो चार दवाओं के बारे में जान के चार लोगों को बताना चाहते हैं, तो बात मानिए मेरा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिएगा ताकि सारे अपडेट आप तक पहुंचते रहें जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो।
फिलहाल के लिए इतना ही, बाय बाय।